तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर। इसके अलावा अगर बात की जाए सत्ताईस हज़ार TGT और PGT भर्ती को लेकर, अगर आप भी इन दोनों भर्तियों में एक सीट लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, साथ में वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। जिन छात्रों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि इसी प्रकार की सटीक जानकारियाँ सबसे पहले आप सभी को मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप UPSSSC Rajaswa Lekhpal की तैयारी कर रहे हैं तो ये बिल्कुल सही समय है अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करने का। उसके लिए मार्केट में आप सभी के लिए आ चुकी हैं चक्षु प्रकाशन की बेस्ट बुक। जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस बुक के अंदर बहुत सारी आपको जो डिटेल है वो दी गई है। पीईटी परीक्षा में आपने देखा ONLINE का कुछ भी पेपर के अंदर नहीं पूछा गया, जो भी पूछा गया सब कुछ बुक से आपको देखने के लिए मिला। इसी वजह से मैं आपको कहूंगा कि अगर आप लेखपाल के अंदर एक सीट लेना चाहते हैं तो बुक के माध्यम से पढ़ें, हंड्रेड परसेंट आपका जो सिलेक्शन है वो होगा। इस बुक के अंदर आपको बहुत सारी जानकारी साथ में डिटेल देखने के लिए मिलेगी। इस बुक की सबसे खास बात यह है कि इसमें डिटेल के साथ साथ आपको मिलते हैं वन लाइनर क्वेश्चन, जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसके साथ साथ आप सभी परचेज कर सकते हैं इनकी संपूर्ण गाइड, साथ में इसकी अगर बात करें प्रैक्टिस सेट को भी, जो कि आप सभी को ऑफलाइन किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। साथ ही आप सभी ONLINE भी ले सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर वैसे तो हजारों अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं, लेकिन LT GRADE के बारे में मुझे उम्मीद है कि आपको दो चीज़ें बिल्कुल भी पता नहीं होंगी। LT GRADE शिक्षक भर्ती का जब पिछली बार विज्ञापन जारी किया गया था तो उस समय पर लगभग दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था। हालांकि ये सपा सरकार की तरफ से जारी हुआ, लेकिन जब योगी सरकार आई तो उनकी तरफ से यहाँ पर बदलाव किए गए। उनका कहना था कि लिखित परीक्षा के माध्यम से हम भर्ती करवाएंगे। लोक सेवा आयोग ने इसकी परीक्षा करवाई, दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर इस भर्ती का आयोजन किया गया और ये पहली ऐसी शिक्षक भर्ती आपको देखने के लिए मिली जो कि इतने कम पद होने के बावजूद भी इसमें से लगभग चार से पाँच हज़ार जो पद हैं वो खाली चले गए। अभी भी LT GRADE शिक्षक भर्ती की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अंदर फाइल पूरे तरीके से क्लोज नहीं हुई है। दिवाली से पहले आपको याद होगा कि दो से तीन विषयों की जो वेटिंग लिस्ट है वो जारी की गई थी। अभी हो सकता है कि एक दो विषयों की जो वेटिंग लिस्ट है वो भी यहाँ पे जारी की जाएंगी। मतलब यहाँ से एक बात का अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हैं कि आप सच में LT GRADE शिक्षक भर्ती में एक सीट चाहते हैं तो आपको जो प्रिपरेशन करनी पड़ेगी वो LT GRADE से ऊपर की करनी होगी, क्योंकि नॉर्मल TGT PGT की तरह पेपर देखने के लिए नहीं मिलता। यहाँ पे जो TGT PGT में सिलेक्शन ले लेते हैं उनको LT GRADE में सिलेक्शन लेने में और भी ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है। एक तो सबसे बड़ी समस्या आती है जीएस को लेकर और दूसरी सब्जेक्ट को लेकर। हाल ही में LT GRADE का जब विज्ञापन जारी किया गया था पिछली बार, उसके अंदर हजारों की संख्या में पद खाली चले गए थे और पदों की संख्या सिर्फ दस हजार थी। साढ़े चार लाख छात्रों ने आवेदन किया था।
इसी वजह से अगर आप LT GRADE शिक्षक भर्ती की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एक बात को ध्यान रखें कि आपको बहुत ऊपर तक का जो पेपर है वो पढ़ना पड़ेगा और अपनी जो प्रिपरेशन है वो अभी से शुरू करनी पड़ेगी। अगर विज्ञापन आने तक इंतजार करेंगे तो LT GRADE शिक्षक भर्ती के अंदर शायद आपको एक सीट मिल पाएगी। इस बात को नोट करिएगा, जब भी विज्ञापन जारी होगा मैं आपको हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कहूँगा कि परीक्षा के अंदर काफ़ी आपको बेनिफिट अवश्य मिलेगा। तो LT GRADE शिक्षक भर्ती की प्रिपरेशन अगर आप सच में कर रहे हैं तो आपको पहले से ही शुरू करनी होगी। मैंने अपनी कई वीडियोज़ के माध्यम से इस बात को बताया भी है। लेकिन अगर बात की जाए विज्ञापन के बारे में, क्योंकि ज़्यादातर छात्रों के मन में सवाल यह है कि आगामी समय के अंदर चुनाव होने वाले हैं और LT GRADE शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा। हाल ही में अगर बात करें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से यहाँ पे जानकारी भी मांगी गई थी कि प्रदेश के अंदर कितने LT GRADE शिक्षकों के पद खाली हैं, तो बहुत सारे छात्रों ने इस बात को लेकर भी सवाल खड़े किए थे कि सर वो तो पुरानी भर्ती के लिए है, तो शायद आपको नहीं पता होगा कि पुरानी भर्ती को लेकर जितने भी LT GRADE के जो संबंधित छात्र थे उनको नियुक्ति दी जा चुकी है। अब जो भी यहाँ पे वेटिंग लिस्ट जारी की जा रही है उनका संबंध उस लेटर से बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि वो तो आयोग के पास पहले से डाटा है। तो यहाँ पे जो जानकारी मांगी गई थी वो संबंधित थी LT GRADE के शिक्षकों के बारे में, टोटल प्रदेश में कितने पद खाली हैं, जिसको लेकर जानकारी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को मिली है। आयोग के अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार उनका कहना है कि 8000 पदों पर पहले से LT GRADE को लेकर मंजूरी शासन की तरफ से दी गई थी। उसके अलावा अगर बात की जाए एक से डेढ़ हज़ार पद इसके अंदर और बढ़ सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात करें उत्तर प्रदेश के अंदर जो पुरानी भर्ती के पद खाली रह गए उनको लेकर अभी यहाँ पे कहीं ना कहीं संशय बना हुआ है। असल में जब तक सही तरीके से वेटिंग लिस्ट जारी नहीं हो जाती है या फिर एक एक पद को लेकर फैसला नहीं हो जाता, तब तक उन पदों के इसके अंदर जोड़े जाने को लेकर थोड़ा सा इंतजार करना होगा। इसी वजह से अगर बात की जाए तो नौ से साढ़े नौ हजार पदों पर नई LT GRADE शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। जल्दी इसका जो विज्ञापन है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से जारी किया जा सकता है। लेकिन थोड़ी समस्या देखने के लिए मिल रही है पुरानी भर्ती के अंदर अभी भी एक से दो मामले लटके हुए हैं, जिसके चलते नई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ, क्योंकि जब तक उसकी फाइल क्लोज होगी, एक एक पद की काउंटिंग होगी और जितने पद उसमें शेष रह जाएंगे उसको नई भर्ती के विज्ञापन में जोड़ते हुए LT GRADE का विज्ञापन जारी हो जाएगा। अब आपके मन में सवाल देखने के लिए मिलता है TGT को लेकर साथ में LT के बारे में। तो मैंने अपने कई वीडियोस के माध्यम से कहा है कि अगर आप TGT की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप पहले LT की प्रिपरेशन करना शुरू कर दें, क्योंकि सब्जेक्ट तो आपका वही रहेगा। तो अगर आप LT की प्रिपरेशन करेंगे तो TGT की आपकी प्रिपरेशन वैसी हो जाएगी। लेकिन LT GRADE के अंदर जीएस का पार्ट भी पूछा जाता है, इससे क्या होगा कि जीएस आपको थोड़ा सा अलग से पढ़ना पड़ेगा। इस बात में कोई संशय नहीं है कि LT GRADE की शिक्षक भर्ती चुनाव से पहले आएगी, भले ही आपकी जो परीक्षा है वो चुनाव के बाद करा ली जाए। लगभग नौ से दस हजार पदों पर LT GRADE शिक्षक भर्ती का विज्ञापन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से जारी किया जाएगा। जानकारी ये भी देखने के लिए मिली है कि चुनावी आचार संहिता से पहले LT GRADE शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन UPSSSC के माध्यम से जारी कर दिया जाएगा।
तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि अगर आप सच में LT GRADE के अंदर एक सीट लेना चाहते हैं तो इसकी तो प्रिपरेशन आप करते ही रहें, भले ही TGT को थोड़ा साइड से कर दें, क्योंकि आपका सब्जेक्ट तो वही रहेगा जो आपको इसके अंदर करना होगा। तो LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर जल्दी लोक सेवा आयोग के माध्यम से कार्य शुरू कर दिया जाएगा। निदेशालय की तरफ से रिक्त पदों की जानकारी मांगी जा रही है। यूपीपीएससी के माध्यम से आदेश का इंतजार किया जा रहा है। जैसे ही शासन की तरफ से आदेश जारी होता है, यूपीपीएससी की तरफ से अपना जो कार्य है वो शुरू कर दिया जाएगा। उम्मीदें ज़्यादा है कि नवंबर के अंत में आपको खुशखबरी मिल सकती है। बाकी जो भी नई जानकारी मिलती है आयोग की तरफ से समय समय पर आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें और लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए सत्ताईस हज़ार TGT और PGT भर्ती को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं, कंफ्यूज भी हैं कि सत्ताईस हज़ार की प्रिपरेशन करें या फिर LT GRADE की। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सत्ताईस हज़ार को लेकर अभी समाचार पत्रों में जानकारी देखने के लिए मिली है। आयोग के माध्यम से जब जब पूछा जाता है तो उनका ऐसा कहना होता है कि इसके बारे में हम अधियाचन मांगेंगे। अधियाचन के अंदर जितने भी पद खाली होते हैं उसको लेकर यहाँ से संशोधन के लिए शासन को भेजा जाएगा। उसके बाद नई TGT PGT की जो भर्ती है वो देखने के लिए मिलेगी। लेकिन सवाल तो अभी ये भी है कि आयोग की तरफ से अभी तक ना तो आप सभी के कोई भी अधियाचन मांगे गए हैं, ना ही पोर्टल खोला गया है। हाल ही में एक पत्र लिख के चयन बोर्ड को जानकारी भी दी गई थी, जिसको लेकर मैंने आप सभी को बताया भी था कि चयन बोर्ड के अंदर एक बैठक होने वाली है और उस बैठक के अंदर तीन से चार मुद्दों को लेकर जानकारी दी गई है छात्रों की तरफ से, जिसमें प्रतियोगी मोर्चा की तरफ से पत्र भी लिखा गया था कि जल्द से जल्द सत्ताईस हजार TGT PGT को लेकर फैसला लिया जाए। जैसा कि आपको यहाँ से देखने के लिए मिलेगा, ज्ञापन सौंपा गया था। इस ज्ञापन के अंदर जानकारी आप सभी को देखने के लिए मिलती है कि माननीय मुख्यमंत्री सर की तरफ से जानकारी दी गई थी कि सत्ताईस हजार पदों पर नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाएगा, जिसको लेकर अभी तक कोई जानकारी देखने के लिए नहीं मिली है। इसी के संबंध में चयन बोर्ड में जो बैठक होने वाली है इसको लेकर जल्दी से जल्दी जो जानकारी है वो दी जाए। जल्द एक मुलाकात चयन बोर्ड के अध्यक्ष के साथ में छात्रों की तरफ से की जाएगी, जिसमें कहीं ना कहीं अगर बात करें चयन बोर्ड से मुलाकात करते हुए इन मुद्दों के बारे में जानकारी देखने के लिए मिलेगी। अगर बात की जाए प्रतियोगी छात्रों के हितों को ध्यान में रखते हुए इन पांच बिंदुओं पर आपका ध्यान आकर्षित किया गया है। आशा है कि चयन बोर्ड की मीटिंग में इस पर जो निर्णय वो आपको देखने के लिए मिलेगा और जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। और मैंने आपको ये जानकारी दिवाली से पहले ही बता दी थी कि चयन बोर्ड में एक बैठक होने वाली है, उस बैठक के अंदर कई मुद्दों को लेकर फैसले लिए जाएंगे। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो सत्ताईस हज़ार को लेकर भी यहाँ से कोई पॉजिटिव चीज़ें देखने के लिए मिल सकती हैं। अब ऐसा होता है तो अच्छी चीज़ें होंगी, अगर यहाँ से पोर्टल खोल दिया जाता है तो ये और भी अच्छी चीज़ हो सकती है। LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर मैंने आपको पहले से बता दिया है कि यूपीपीएससी के माध्यम से जल्दी कार्य शुरू किया जाएगा। कुछ पुरानी भर्तियों के कार्य लटके हुए हैं, शासन के आदेश का भी छोटा मोटा इंतजार है। जैसी सारी चीज़ें क्लियर होती हैं इस महीने के अंत में खुशखबरी मिल सकती है। बाकी TGT PGT को लेकर भी आप सभी के सामने जानकारियां दी जा रही हैं। जैसे ही यहाँ से पोर्टल खोला जाएगा आधा काम आपकी भर्ती का वहीं से शुरू हो जाएगा। उससे पहले आप सभी इंतजार कर रहे हैं। इससे अच्छा यही है कि आप LT GRADE की प्रिपरेशन करते रहें।
आपको निकट भविष्य में जब विज्ञापन जारी होगा तो 100 परसेंट आपको बेनिफिट मिलेगा। तो LT GRADE शिक्षक भर्ती तो 100 परसेंट आएगी आएगी, उसको लेकर टेंशन नहीं है। लेकिन TGT PGT कब तक आ पाएगी इसको लेकर अभी पूरी जानकारी आप सभी को देखने के लिए मिलेगी, जब तक आयोग की तरफ से रिक्त पदों के अधियाचन नहीं मांगे जाते हैं। क्योंकि आप जानते हैं कि चयन बोर्ड की तरफ से थोड़ा काम स्लो किया जाता है, भले ही भर्ती पाँच महीनों में पूरी की है, लेकिन इससे पहले भी उन्होंने भर्ती बड़ी देर में निकाली थी। तो ऐसे में होने वाली मीटिंग के अंदर जैसी कोई जानकारी निकलती है सबसे पहले दे दी जाएगी। बाकी आप सभी अपनी प्रिपरेशन करते रहें। ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती है। So guys thank you, thank you for watching this video.